सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज शाम सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको बता दें कि भवन किराए का चार हजार रुपया आंगनबाड़ी बहनों आपको मिलेगा। अब इसके बारे में एक ये नया सरकारी आदेश आया है, इसको जान लीजिए और उसके बाद हम आपकी अन्य खबरों पर आते हैं। वीडियो को पूरा देख करके जाना, बहुत सारी बातें, बहुत सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेंगी। सबसे पहली जानकारी राजस्थान सरकार की तरफ से निदेशालय से जारी बाल विकास पुष्टाहार विभाग से 14 मार्च का एक लेटर है, जो कि उप निदेशक को, महिला एवं बाल विकास विभाग को और बाल विकास परियोजना अधिकारियों को समस्त राजस्थान राज्य में भेजा गया था, जिसका विषय था कि किराए पर संचालित आंगनबाड़ी केंद्रों के भवन किराए के संबंध में। तो जो बहनें जिनको नहीं पता कितना किराया जो है मिलता है, तो बहनों जान लीजिए कि यहाँ पर राज्य राजस्थान में ग्रामीण क्षेत्रों में किराए के भवनों में संचालित आंगनबाड़ी केंद्रों के लिए जो राशि है वो रुपए एक हजार है। यानी जो गांव में आंगनबाड़ी भवन है किराए पर, उनके लिए एक हजार रुपया आता है, और जो शहरी क्षेत्रों में किराए के भवन हैं उनके लिए राशि कितनी आती है, चार हजार रुपये आती है। तो ये प्रति महीने जो है भवन किराया इतना निर्धारित है, किंतु अधिकांश स्थानों पर उक्त दर से किराया भुगतान नहीं किया जा रहा है। अतः आपको निर्देश किया जाता है कि किराए के भवनों में संचालित आंगनबाड़ी केंद्रों के किराए का भुगतान बढ़ी हुई दर से करना सुनिश्चित करें। इस लेटर को जारी किया है राम अवतार मीणा जी, जो कि निदेशक हैं समेकित बाल विकास सेवाएं राजस्थान राज्य में। अब ऐसे में आप सब बहनें बताएं कि सरकार ने जो ये जारी किया है जो दर, क्या वो आपको पर्याप्त लगती है? क्या आज के टाइम में गांव में आपको एक हजार रुपये महीने के हिसाब से एक बड़ा सा कमरा और जो भी मानक है किराए के भवन के लिए, जिसमें किचन भी होना चाहिए, बहुत सारे मानक चीजों को जो है ध्यान में रखते हुए किया जाता है, शौचालय भी होना चाहिए, क्या वो सब चीजें हजार रुपए में मिल जाएंगी या फिर चार हजार रुपए में शहरों में आपको वो कमरा मिल जाएगा? शहरों में भी चार पांच हजार में जो कमरे मिलते हैं वो आंगनबाड़ी सेंटर चलाने के लायक नहीं होते, उसमें एक इंसान मुश्किल से रह सकता है, ऐसे वो कमरे होते हैं। अब आप बताइए, और ये चाहते हैं पूरा एक बड़ा सा हॉल आंगनबाड़ी सेंटर चलाने के लिए, वो भी चार हजार रुपए में शहरों में मिल जाएगा, तो क्या ये संभव है कि इतनी सारी सुविधाएं मिल जाएं? अब जितने बड़े सेंटर की आवश्यकता होती है बच्चों के बैठने के लिए, उतने बड़े बड़े जो हॉल हैं या कहें कि जो अपार्टमेंट होंगे बड़े बड़े, वो सब मिलेंगे आपको पंद्रह हजार, बीस हजार इस तरह से रेंट पर। अब कोई भी इंसान जो धंधा पानी वाला है, कुछ भी चला रहा है दुकान, किराए पर कुछ लिया होगा, उसको इन चीजों का अंदाजा है। लेकिन हमारी सरकार, हमारा विभाग समझता है कि चार हजार रुपए में शहरों में आंगनबाड़ी सेंटर के लिए बड़ा सा एक हॉल मिल जाएगा, लेटरिन बाथरूम मिल जाएगा, किचन मिल जाएगा, सब मिल जाएगा। तो क्या ये चीजें संभव हो पाएंगी? और उसके अलावा फिर आपका पोषण वाटिका कहाँ जाएगा? खैर जो है वो सब आपके सामने है। अपनी अपनी प्रतिक्रियाएं कमेंट बॉक्स में जरूर देना। यही मानक हर एक स्टेट में चलते हैं क्योंकि केंद्र सरकार से ये जारी हुए थे। इधर सुमन बहन हैं और उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले से आती हैं। बहन ने एक जानकारी भेजी है जो कि जागरण में आज ये प्रकाशित हुआ है। गोरखपुर जिले में आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं ने निकाली है रैली। दरअसल आप देख सकते हैं अभी बहनों ने कल 14 तारीख को रैली निकाली है और इस संबंधित जानकारी आज ऑल इंडिया के पास अखबार में जब प्रकाशित हो चुकी है तब पहुंची है। रैली निकालकर जिलाधिकारी को ज्ञापन देने जाती आंगनबाड़ी बहनें, जागरण में एक ये फोटो भी प्रकाशित है। अभी इस आर्टिकल पर हम आएंगे, उससे पहले बता दें मीरा श्रीवास्तव बहन है, ये भी गोरखपुर से आती हैं। आज 15 जुलाई को जो खबर छपी है गोरखपुर में एक ये, उसको उनके द्वारा ये ऑल इंडिया को भेजा गया है। इसके बाद अंजना बहन है, गोरखपुर जिले से ही आती हैं, जिनके द्वारा ऑल इंडिया को आज एक वीडियो भी भेजा गया है। गोरखपुर जिले में आंगनबाड़ी बहनों का जो प्रदर्शन रहा उसी से संबंधित है और गीतांजलि मौर्य बहन के यूनियन के द्वारा प्रदर्शन किया गया है उन्हीं की अगुवाई में, जिससे संबंधित एक वीडियो आया है। वीडियो मैंने देखा है, लेकिन बहनों ये वीडियो आपने आज तीन बजे भेजा और रैली आपकी कल थी, बहुत लेट आपने भेजा है। तब तक यूट्यूब पर न जाने कितने चैनलों पर यह वीडियो प्रकाशित हो चुका है। ऐसे में ये चीज़ें कॉपीराइट कंटेंट की श्रेणी में आ जाती हैं, तो इन्हीं बातों का आप सबको हमेशा ध्यान रखना होता है। मैं बार-बार आप सबसे कहता भी रहता हूं कि जब भी आपकी रैली हो, प्रदर्शन हो, तो उसी टाइम पर आप ऑल इंडिया को डायरेक्ट सूचना भेज सकती हैं प्रसारण के लिए। लेकिन ये चीज़ें आई हैं वायरल होकर के जब बहनों तक इधर उधर सब सोशल मीडिया में पहुंच गई, उसके बाद खैर जो भी है बहनों की आवाज़ उठाना फर्ज है। तो आप देख सकते हैं कि वहां पर प्रदर्शन में क्या-क्या हुआ, जागरण ने क्या-क्या प्रकाशित किया। जागरण में निकाला गया है कि सात मांगों को लेकर के आंगनबाड़ी कर्मचारी व सहायिका एसोसिएशन ने शुक्रवार को अपनी हुंकार भरी है। सिविल लाइंस में लोक निर्माण विभाग परिसर में धरना देकर के डीएम कार्यालय तक रैली निकाली। सैकड़ों आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हाथ में तख्तियां लेकर के डीएम कार्यालय पहुंची। यहां डीएम की अनुपस्थिति में एसीएम ने ज्ञापन लिया। राज्य कर्मचारी महासंघ कार्यालय, आंगनबाड़ी कर्मचारी व सहायिका एसोसिएशन इनके कैंप कार्यालय परिसर में प्रदेश अध्यक्ष गीतांजलि मौर्य ने कहा कि केंद्र व राज्य सरकार की योजनाओं में आंगनबाड़ी कार्यकर्ता ईमानदारी से सहयोग करती हैं, लेकिन जब कार्यकर्ता कोई मांग करते हैं तो अधिकारी संज्ञान नहीं लेते हैं। कहा है कि 10 दिन के भीतर समस्याओं का समाधान ना हुआ तो अनिश्चितकालीन हड़ताल वगैरह जो है यहां पर की जाएगी। अब जिला संरक्षक जो है यहाँ पर नंदलाल सिंह जी, जिला संयोजक कप्तान सिंह जी, संजय शुक्ला, राज्य कर्मचारी संयुक्त परिषद के जिला अध्यक्ष दुर्ग विजय सिंह, ऐसे सभी लोगों ने अपने अपने विचारों को वहां पर रखा। संचालन जिला मंत्री श्रीमती पुष्पा शुक्ला ने किया। इस दौरान नूतन राय, सपना सिंह, संगीता आर्या, चिंता देवी, ममता सिंह, राधिका मौर्य, बिंदु देवी, मालती देवी, गायत्री देवी, नीलम पांडे सब बहनें वहां मौजूद रही हैं। तो काफी संख्या में बहनें वहां पर दिखी हैं और बहनों ने अपनी आवाज को उठाया है। वहीं आगे ले चलते हैं और आपको और भी दिखाते हैं, इस सब आर्टिकल वहां पर प्रकाशित किए गए। वहीं दूसरी तरफ नीलम बहन है, उन्नाव जिले से आती हैं, जिनके द्वारा ऑल इंडिया को एक मैसेज भेजा गया है कि नमस्ते भैया जी, भैया जी बहुत इंतजार हो गया, अब हम बहनों ने तय किया है कि काम बंद करके धरना देंगे, अब जब पैसा आएगा तब काम शुरू होगा। हम लोगों की भी दैनिक आवश्यकताएं हैं, पूरा दिन सुबह से शाम हो जाती है काम करते, फिर भी जो मिल रहा है वो नहीं आता। हमारे ऊपर के अधिकारी तो इतना पैसा मिलता है, अगर एक दो महीने पैसा नहीं आएगा तो उनका कुछ नहीं बिगड़ेगा, वो लोग भी कोई सुनवाई नहीं करते, ना ही जो है यहाँ पर प्रेशर करते हैं। इस तरह से उन्होंने लिखा। फिलहाल कुछ और कहना चाहती होंगी कि पैसा टाइम से दिया जाए, अब केवल एक ही रास्ता है, काम बंद करो जब तक पैसा खाते में ना आ जाए। इस तरीके से अब बहनें परेशान हो चुकी हैं उत्तर प्रदेश में, क्योंकि उत्तर प्रदेश में आंगनबाड़ी बहनों का जून महीने का मानदेय अभी तक उनके खातों में नहीं पहुंचा। आज 15 जुलाई हो चुकी है। अब ऐसे में तमाम स्टेट हैं जो बहनों को टाइम से पैसा दे रहे हैं। एमपी राज्य में एक दो तारीख होती है और पट्ट से पैसा उनके खातों में पहुंचना कई जिलों में शुरू हो जाता, लेकिन हमारे उत्तर प्रदेश में एक तो उनके आधे भर भी पैसा सरकार नहीं दे पा रही है। अगर राज्य सरकार की बात करें एमपी की और यूपी की, तो आधा तो दूर, तीन तीन गुने का अंतर है सरकार के द्वारा राज्य सरकार के मानदेय में। समझ लीजिएगा तिहाई भी पैसा यूपी में नहीं मिलता एमपी सरकार जितना राज्य सरकार देती है उस हिसाब से। तो खैर जो चीजें हैं वो सब आपके सामने हैं। अब जो भी है आप सब अपनी प्रतिक्रियाओं को, अपनी समस्याओं को कमेंट बॉक्स में जरूर लिखा करें। नुसरत बहन हैं जो कि सीतापुर से आती हैं, इन्होंने क्या कहा कि भाई फरवरी से अब तक पीएलआई का पैसा सीतापुर सिटी में नहीं आया है, प्लीज इस बात को निदेशालय तक जो है यानी निदेशक महोदय तक पहुंचाने का कष्ट करें। तो यहां से सीधे निदेशालय तो आवाज जाएगी नहीं। और रही बात पीएलआई की, तो जिले के जो अधिकारी हैं वो इसके लिए जिम्मेदार हैं, उनके स्तर से कार्रवाइयां होती हैं, तो प्लीज आप उन तक अपनी आवाज को पत्राचार के माध्यम से पहुंचाएं और उनको अवगत कराएं कि आखिर पीएलआई क्यों नहीं लगाई गई। सुषमा बहन है, शाहजहांपुर से आती हैं, जिनकी समस्या है कि भाई जी बाल पेटारा पर बच्चे फीड करते हैं, करने के लिए जब फोटो सेलेक्ट करते हैं तो बच्चे फीड करने का ऑप्शन कट जाता है, भाई जी बता दीजिए इस तरीके से। तो देखिएगा, हो सकता है कोई दिक्कत हो, देख लेना। पहले अगर आपने किए हैं तो अच्छी बात है, अगर पहले आपने किए नहीं है, कर रही हैं तो शायद कहीं ना कहीं आप कुछ ना कुछ गलत कर रही हो, या पहले किए हैं अब नहीं हो रहा इस टाइम, हो सकता है ऊपर से टेक्निकल खराबी हो या अपडेट की आवश्यकता हो, कई कारण संभव हो सकते हैं बिना हमारे यहाँ पर देखे। अब हाथ में होता तो हम चीज़ों को समझ पाते। खैर जो भी है एक बार अपडेट चेक कर लेना, उसके बाद अच्छे से फिर उसको करके देखना तो वहां पर आ जाएगा। फिलहाल गुमशुदा की तलाश का भी एक आर्टिकल आया है, रेनू बहन है सुल्तानपुर से, इन्होंने भेजा है। नाम इनका है समुद्रा देवी, पति का नाम है राजा राम, ग्राम इनका है कल्याणपुर और इनका जो पोस्ट है वो जो है कुंदा भौरोपुर वगैरह है। थाना इनका अखंड नगर है, ब्लॉक इनका अखंड नगर है, तहसील इनका कादीपुर है, जिला इनका सुल्तानपुर है। उम्र इनकी बावन साल है, कद इनका पाँच फुट है लगभग, रंग सांवला है और ये साढ़े ग्यारह बजे तेरह जुलाई को तब से ये लापता हैं। अगर किसी को कहीं ये दिखती हैं तो इनके नंबरों पर सूचना भेज सकते हैं। नंबर दिए गए हैं nine five nine eight four zero five one zero five. इसी तरीके से और भी नंबर हैं थाना अध्यक्ष दोस्तपुर के और क्षेत्राधिकारी कादीपुर के, उनके भी नंबर नीचे दर्शाए गए हैं। इन नंबरों पर भी आप सूचना भेज सकते हैं। खैर इस वीडियो को आज हम यहीं रखेंगे, ज़्यादा आप लोगों को लंबा नहीं खींचेंगे। अगले वीडियो में कल आपको मिलेंगे। लेकिन ट्विटर से संबंधित मैं आपको एक बात बता दूं बहनों कि जिनको आता है वो करके देख लें और जिनको नहीं आता है वो यूट्यूब पर सर्च कर लें हिंदी में बोल करके या लिख करके भी कि ट्विटर अकाउंट कैसे बनाएं, पता चल जाएगा कैसे क्या करना क्या नहीं करना, सारी चीज़ें वहां पर वीडियो मिल जाएंगे आपको खुद ही यूट्यूब पर, वहां से आप आराम से देख सकती हैं। अगर फिर भी नहीं होगा तो फिर कुछ ना कुछ हम करेंगे, या आप में से ही कोई भाई बहन जो बनाए वो पहले अपना एक वीडियो भी रिकॉर्ड कर लें, स्क्रीनशॉट स्क्रीनशॉट से कर लें, एक एक स्टेप से वो भेजें, या उससे बढ़िया वीडियो ही पूरा रिकॉर्ड कर लें स्क्रीन रिकॉर्डर से और भेज सकते हैं, जैसा भी आपको लगे। या फिर भी नहीं होगा तो हम फिर आपको सिखाएंगे। तब तक जो बहनें कर सकती हैं वो कर लें, अच्छा रहेगा। देखते तो हैं कितनी बहनें हो पाती हैं, हम जानते हैं सौ बहनें भी ऐसी नहीं होंगी जो इसके लिए तैयार होंगी या ऐसा कर पाएंगी, हम जानते हैं क्योंकि हम पहले भी सब चीज़ों को परख चुके हैं, इसीलिए हम बता रहे हैं। लोग तो देखते हैं बहुत हजारों संख्या में, लेकिन वो उस लायक या तो समझ ही नहीं पाते हैं क्या होता है, कैसे करना क्या करना, या उनको उन चीज़ों पर भरोसा नहीं है कि शायद इससे कुछ और ना हो जाए। तो जो भी उनके मन में मतभेद हो, फिलहाल जो है वो आपके सामने है। धन्यवाद।